एक बार फिर बढ़ गया है अनंत अंबानी का वजन। बहन इशिता सालगांवकर की शादी में अनंत अंबानी के बढ़े हुए वजन ने फिर से उन्हें ट्रोलर के निशाने पर ला दिया है। Fat से Fit हुए अनंत अंबानी एक बार फिर से बढ़े हुए वजन के साथ नजर आए। बहन इशिता सालगांवकर की ब्राइडल एंट्री के दौरान अनंत अंबानी का यह लुक सामने आया है। अनंत के इस बढ़े हुए वजन को देखकर उनके फैंस काफी हैरान रह गए हैं। दोस्तों, आपको बता दें, देश के सबसे बड़े बिजनेसमैन मुकेश अंबानी के छोटे बेटे अनंत अंबानी एक समय में अपने बढ़े हुए वजन की वजह से काफी ट्रोल हुआ करते थे। 2013 में आईपीएल में जब अनंत को मैदान में मुंबई इंडियंस का सपोर्ट करते हुए देखा गया था तो उनकी मोटापे वाली तस्वीरें खूब वायरल हुई थी। उस समय अनंत का वजन 175 किलोग्राम के करीब था, जिसके कारण उन्हें काफी ट्रोल किया गया था। लेकिन इसके बाद अनंत ने अपना बेहद जबरदस्त बॉडी ट्रांसफॉर्मेशन किया और महज 18 महीने में करीब 108 किलो वजन घटा लिया था। अनंत ने अपने ट्रांसफॉर्मेशन से सभी को चौंका दिया था। घटे हुए वजन के बाद अनंत काफी हैंडसम लग रहे थे और सभी ने उनके ट्रांसफॉर्मेशन की जमकर तारीफ की थी। फैंस के साथ साथ शाहरुख खान और सलमान खान ने भी उनके ट्रांसफॉर्मेशन और वेट लॉस जर्नी की काफी तारीफ की थी। लेकिन 2019 में एक बार फिर से अनंत को बड़े वजन के साथ देखा गया। साल 2019 में अंबानी परिवार द्वारा आयोजित गणेश चतुर्थी के फंक्शन में एक बार फिर से अनंत का फेट लुक सामने आया। दोस्तों, आपको बता दें, अनंत अंबानी बचपन से ही अस्थमा से पीड़ित थे और उन्हें स्टेरॉइड लेना पड़ता था। इस दवा की वजह से उन्हें भूख बढ़ जाती थी और इसी के चलते उनका वजन काफी बढ़ गया था। लेकिन महज 18 महीने के अंदर अनंत ने अपना करीब 108 किलो वजन घटा लिया था। जब साल 2016 में आईपीएल के दौरान उनके ट्रांसफॉर्मेशन लुक को देखा गया तो सभी हैरान रह गए थे। अनंत ने अपना वजन घटाने के लिए स्ट्रिक्ट डाइट, एक्सरसाइज और योग अपनाया। उन्होंने करीब 18 महीनों तक हर रोज करीब 5 से 6 घंटे पसीना बहाया और उनकी इस जर्नी में उनकी मां नीता अंबानी ने भी काफी साथ दिया। इंटरव्यू में नीता अंबानी ने बताया था कि जब उनके बेटे अनंत स्ट्रिक्ट डाइट फॉलो कर रहे थे तब नीता जी ने भी स्ट्रिक्ट डाइट फॉलो की थी और उस दौरान उन्होंने भी अपना काफी वजन घटा लिया था और एक स्लिम ट्रिम लुक पा लिया था। अपने बेटे की इस जर्नी में साथ देने के लिए नीता जी ने काफी कुछ किया था। तो वहीं अनंत ने भी काफी डेडिकेशन के साथ 18 महीने तक खूब मेहनत की। हालांकि हाल ही में अनंत के बड़े हुए लुक को वापस देखा गया। अपने बड़े भाई आकाश अंबानी के बेटे पृथ्वी के पहले बर्थडे के मौके पर अनंत का वजन फिर से बढ़ा हुआ नजर आया। वहीं हाल ही में मुकेश अंबानी और अनिल अंबानी की बहन दीप्ति सालगांवकर और दत्तराज सालगांवकर की बेटी इशिता की शादी के फंक्शन के मौके पर भी अनंत का लुक सामने आया। दरअसल अपनी बुआ की बेटी इशिता की शादी में अनंत उनके साथ नजर आए थे। इशिता ने अनंत का हाथ पकड़कर ब्राइडल एंट्री की थी। उस दौरान अनंत का वजन बहुत ज्यादा नजर आया।
अपने इस बढ़े हुए वजन की वजह से अनंत को एक बार फिर से ट्रोल किया जा रहा है। इस दौरान अनंत अंबानी मैरून रंग का कुर्ता पजामा पहने हुए नजर आ रहे थे, लेकिन वो इस लुक में काफी Fat दिख रहे थे। आपको बता दें, इशिता सालगांवकर ने नेक्स्ट मोबिलिटी के संस्थापक Atulya Milltal के साथ दूसरी शादी की है। उनकी शादी लंदन में हुई है और इस दौरान पूरा अंबानी परिवार भी वहां मौजूद था। इसी शादी से अनंत के लुक ने उन्हें एक बार फिर से ट्रोलिंग का शिकार कर दिया है। इस शादी में अनंत एक बार फिर से 2013 की तरह ही बढ़े हुए वजन के साथ नजर आ रहे हैं। दोस्तों, आपको बता दें, अनंत अंबानी का जन्म 10 अप्रैल उन्नीस सौ पंचानवे को मुंबई में हुआ था। मुकेश अंबानी के छोटे बेटे अनंत ने अपनी पढ़ाई धीरूभाई अंबानी इंटरनेशनल स्कूल से की। उसके बाद अनंत ने रोड आइलैंड में ब्राउन यूनिवर्सिटी से अपनी स्नातक की पढ़ाई की। पढ़ाई के बाद सबसे पहले अनंत जियो प्लेटफॉर्म के बोर्ड में एडिशनल डायरेक्टर के तौर पर काम कर रहे थे। फिर अनंत को रिलायंस की ग्रीन एनर्जी कंपनियों का डायरेक्टर नियुक्त किया गया। 2021 में फरवरी में अनंत को कंपनी के ऑयल टू मैकेनिकल बिजनेस का डायरेक्टर बना दिया गया। आपको बता दें, अनंत अंबानी एनिमल लवर है। उन्हें जानवरों की देखभाल करना काफी पसंद है। वहीं जानवरों से अनंत इतना प्यार करते हैं कि उनके संकटग्रस्त और घायल जानवरों के लिए एक आश्रम भी चलाते हैं। एनिमल लवर होने के साथ साथ वो काफी धार्मिक हैं। उन्हें बालाजी भगवान का भक्त कहा जाता है। खबरों के अनुसार अनंत ने बालाजी मंदिर में पवित्र सफेद हाथी दान किया था। अनंत अक्सर तिरुमला स्थित वेंकटेश्वर मंदिर, बद्रीनाथ और केदारनाथ भगवान के दर्शन करने जाते हैं। अनंत को बद्रीनाथ केदारनाथ मंदिर समिति का सदस्य भी नियुक्त किया जा चुका है। तो दोस्तों, अनंत के इस Fat लुक के बारे में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और भी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें gajab khabre.